जिस वक्त गौतम अदानी अशोक गहलोत के साथ मंच साझा कर रहे थे और अपने भाषण में गहलोत अदानी की तारीफ कर रहे थे, ठीक उसी समय कांग्रेस नेता राहुल गांधी ट्वीट करके मोदी सरकार पर पूंजीपतियों को फायदा पहुंचाने का आरोप लगा रहे थे। दरअसल राजस्थान सरकार ने राज्य में निवेश को बढ़ावा देने के लिए 7 और 8 अक्टूबर को एक इन्वेस्ट राजस्थान समिट का आयोजन किया। शुक्रवार को 7 अक्टूबर को इस इन्वेस्ट राजस्थान समिट में अदानी समूह के मालिक गौतम अदानी भी शामिल हुए। मुख्यमंत्री गहलोत के साथ उनकी एक तस्वीर सोशल मीडिया पर छाई रही। इसके बाद पत्रकारों से बात करते हुए राहुल गांधी ने कहा कि नियम विरुद्ध जाकर अगर मुख्यमंत्री गहलोत भी अदानी को लाभ पहुंचाते हैं तो मैं उनके खिलाफ भी खड़ा हो जाऊंगा। सुनिए।
मेरी पोजीशन मोनोपोली के खिलाफ है। राजस्थान सरकार ने अदानी जी को कोई प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट नहीं दिया है। राजस्थान की सरकार ने अपने पॉलिटिकल पावर को यूज करके अदानी जी की बिजनेस के बिजनेस की मदद नहीं की है। मेरा विरोध इस बात का है कि बीजेपी की सरकार दो तीन लोगों को हिंदुस्तान के सब बिजनेसेस की मोनोपोलिस्ट बना रही है और इसके मैं खिलाफ हूं। मैं ना बिजनेस के खिलाफ हूं ना कॉर्पोरेट्स के खिलाफ हूं, मैं कंसंट्रेशन ऑफ कैपिटल के खिलाफ हूं। अब देखिए, अगर पूरा का पूरा पॉलिटिकल पावर अनफेयरली दो या तीन व्यक्तियों की मदद करने में लग जाएगा तो इससे हिंदुस्तान का नुकसान होता है। अगर राजस्थान की सरकार ने अदानी जी को गलत तरीके से राजस्थान में बिजनेस दिया तो मैं उसके बिल्कुल खिलाफ मैं खड़ा हो जाऊंगा।
इसी दौरान राहुल गांधी ने मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि चीन की सेनाएं भारत की सीमाओं के भीतर घुस आई हैं और मोदी जी कहते हैं कि ऐसा कुछ हुआ नहीं है। इसका साफ मतलब है कि वो चीनी घुसपैठ का समर्थन कर रहे हैं।
If you are a Chinese person negotiating with Indian people and the Indian Prime Minister, Prime Minister has said no land has been taken, what is the message that the Chinese person is taking? Message is the Prime Minister of India is saying that this is our land. Right? So by his statement, the Prime Minister himself has destroyed India's negotiating position. These are facts. They are not going away. And we will continue to raise them.
तो दर्शकों, आपको हमारे कार्यक्रम कैसे लगते हैं? अगर आपको हमारे कार्यक्रम पसंद आ रहे हैं तो आज ही हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और अगर आप हमें फेसबुक के माध्यम से देख रहे हैं तो हमारे इस पेज को अभी इसी वक्त फॉलो कर लें और शेयर जरूर करें।